प्यारे बच्चों, आप ये तो जान ही गए हैं कि assignment क्या होती है और कैसे बनाई जाती है। assignment का अर्थ होता है जो कुछ हमने सीखा है उसे अपनी डेली लाइफ में प्रयोग करना। Let us make another assignment. आइए एक और assignment बनाते हैं। सबसे पहले बनाते हैं सुंदर सा फ्रंट पेज। पहले दो पैरेलल लाइंस लें ट्रायंगल शेप में, फिर इनके बीच में अपने स्कूल का नाम लिखें। इसके बाद अपने एजुकेशन ब्लॉक का नाम और डिस्ट्रिक्ट का नाम लिख दें। सब्जेक्ट है हमारा साइंस। सुंदर वर्ड्स में assignment लिखें अच्छे डिज़ाइन में। टॉपिक ऑफ assignment है deficiency disease, अभावजन्य रोग। इसके बाद assignment बनाने वाले का नेम, क्लास और roll number. Submitted to teacher का नाम और सबसे अंत में रिमार्क्स। ऐसा ही फ्रंट पेज आप हिंदी मीडियम के लिए भी बना सकते हैं। बच्चों, अपने आसपास रिलेटिव्स, रिश्तेदार, फ्रेंड्स, मित्रों से जानकारी कलेक्ट करें और उससे अपनी assignment पूरी करें। संतुलित आहार आप तो जानते ही हैं, वह आहार जिसमें हमारे शरीर के लिए आवश्यक सभी पोषक तत्व, पर्याप्त रुक्षांश तथा जल उपस्थित हो, उसे संतुलित आहार कहते हैं। आवश्यक पोषक तत्वों में प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट, वसा, विटामिन व खनिज लवण होते हैं। सामने आप संतुलित आहार से भरी थाली बना सकते हैं या चित्र भी लगा सकते हैं। भोजन में अन्न, दालें, फल, सब्जियां, दूध, घी आदि शामिल होने चाहिए। Balanced diet, a diet which contains all nutrients in proper ratio including roughage and water is known as balanced diet. Our food must contain grain, pulses, fruits, vegetables and milk etc. And you can see the picture of balanced diet plate. You can draw also the picture. अगले पेज पर, इन द नेक्स्ट पेज, अभावजन्य रोग। अगर हमारे भोजन में लंबे समय तक किसी पोषक तत्व की कमी रह जाए तो उस पोषक तत्व के अभाव के कारण शरीर में कई प्रकार के रोग या विकृतियां हो जाती हैं। उन्हें हम अभावजन्य रोग कहते हैं।
जैसे किसी का बहुत पतला होना या बहुत ज़्यादा मोटा होना। Deficiency diseases. The disease or disorder in our body caused by the lack of any nutrients in our food for a long time is called deficiency disease. For example, very fat and very lean or thin. सबसे पहले विटामिन ए की कमी, और विटामिन ए की कमी के लक्षण हैं कमज़ोर दृष्टि, अंधेरे में कम दिखाई देना या बिल्कुल भी दिखाई ना देना। आप चित्र में इन लक्षणों के बारे में देख रहे हैं। विटामिन ए की कमी से होने वाले रोग का नाम है दृष्टिहीनता या रतौंधी, और विटामिन ए के स्रोत हैं दूध, पपीता, गाजर, आम, मछली का तेल इत्यादि। Deficiency of vitamin A and the symptoms are poor vision, loss of vision in darkness and complete loss of vision. And in front there are pictures showing these symptoms. The name of disease due to deficiency of vitamin A is loss of vision or night blindness. Sources of vitamin A are milk, papaya, carrot, mango and fish oil etcetera. अगले पेज पर विटामिन बी की कमी और इसके लक्षण हैं दुर्बल पेशियां, थकान होना, काम करने की ऊर्जा में कमी इत्यादि। चित्र में आप देख सकते हैं थकान और कमजोरी। विटामिन बी की कमी से होने वाला रोग है बेरी बेरी। विटामिन बी के स्रोत हैं गेहूं, चावल, यकृत इत्यादि। Deficiency of vitamin B and the symptoms are weak muscles, fatigue, very little energy to work, and there are pictures showing these symptoms. The name of disease is beriberi. And sources of vitamin B are wheat, rice, liver, etc. अगले पेज पर विटामिन सी की कमी और इसके लक्षण हैं मसूड़ों से खून निकलना, घाव भरने में अधिक समय लगना। चित्र में आप देख सकते हैं और चित्र ऐसा बना भी सकते हैं। और इसकी कमी से होने वाले रोग का नाम है स्कर्वी। विटामिन सी के स्रोत हैं संतरा, टमाटर, अमरूद, आंवला, नींबू, मिर्च इत्यादि।
Next is deficiency of vitamin C and the symptoms are bleeding gums, wounds take longer time to heal. The name of disease is scurvy. And sources of vitamin C are orange, tomato, guava, amla, lemon, green chilli etcetera. अगले पेज पर विटामिन डी की कमी। लक्षण हैं हड्डियों का मुलायम होकर मुड़ जाना। चित्र में आप देख रहे हैं सीधी टांगें, मुड़ी हुई टांगें और अंदर की ओर मुड़ी हुई टांगें। विटामिन डी की कमी से होने वाला रोग है रिकेटस। और विटामिन डी के स्रोत हैं दूध, मक्खन, मछली, अंडे, यकृत इत्यादि। Deficiency of vitamin D and the symptoms are bones become soft and bent, as you can see in the picture also. You can make these pictures. The name of disease is rickets. Sources of vitamin D are milk, butter, fish, egg, liver etcetera. आगे है कैल्शियम की कमी और लक्षण हैं कमजोर हड्डियां, दंत क्षय, दांतों का टूटना या कमजोर होना। आप सामने इसका चित्र भी चिपका सकते हैं। और रोग का नाम है हड्डियां और दंत क्षय। कैल्शियम के स्रोत हैं दूध, अंडे इत्यादि। Deficiency of calcium and the symptoms are weak bones, tooth decay. The name of disease is bone and tooth decay. Sources of calcium are milk, egg, etcetera. अगला है आयोडीन की कमी। लक्षण है गर्दन की ग्रंथि का फूल जाना और बच्चों में मानसिक विकलांगता, दिमाग का पूरी तरह से विकसित ना होना। चित्र में आप देख रहे हैं, इस तरह का आप चित्र भी बना सकते हैं। रोग का नाम है घेंगा या गोइटर। आयोडीन के स्रोत हैं पालक, अदरक, मछली। Deficiency of iodine and the symptoms are glands in neck swollen, mental disability in children. The name of disease is goiter. Sources of iodine are spinach, ginger, fish, etcetera. अगले पेज पर हम बनाएंगे लौह की कमी और लक्षण है कमजोरी। चित्र में आप देख रहे हैं कितना पीला हाथ है, इसमें खून की कमी है।
इसे हम अरक्तता कहते हैं। लौह के स्रोत हैं पालक, सेब, यकृत इत्यादि। Deficiency of iron and the symptoms are weakness. Name of disease is anemia and sources of iron are spinach, apple, liver etcetera. इसके अलावा और भी चित्र और भी चीज़ें आप इसमें जोड़ सकते हैं जिससे आपकी assignment और भी अच्छी, और भी सुंदर, और भी बेस्ट बने। तो आप भी लग जाएं assignment बनाने में।